हाँ, ये हमारी एक पेशेंट है, इनको है सर्वाइकल का पेन। बेसिकली जिनको सर्वाइकल का होता है उनको यहाँ थोड़ा सा हम्प बनना शुरू हो जाता है। तो आजकल अधिकतर लोगों में क्या हो रहा है, ये प्रॉब्लम आ ही रही है। जिस तरह से हमारा लाइफस्टाइल हो रहा है, हम लोग फ़ोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारा डेस्क वर्क बढ़ता जा रहा है, तो इन सब से ही हमें सर्वाइकल की पेन आ रही है। अब इसके लिए हमें क्या करना है, नॉर्मली हाथों में दोनों ऐसे तेल लगाना है और ये कान के पास से आते हुए ये यहाँ प्रेशर देते हुए यहाँ पे आ जाना है। यहाँ हम 3 से 4 बार ऐसे प्रेशर दे के आएंगे और इस वाले पॉइंट को स्टिमुलेट करेंगे। जो हमारा आप शोल्डर पे हाथ लगा के देखिए, यहाँ एक गड्ढे जैसा प्रतीत होता है। ये देखिए, यहाँ पे हमें ऐसे स्टिमुलेट करना है पॉइंट को इस तरीके से, और उसके बाद इस स्ट्रेस को रिलीज कर देना है। ऐसे मसाज देते हुए हम ये कान के पास से आएंगे। कान के पास आप महसूस करिए, यहाँ एक गड्ढे जैसा है। हम दोनों कान पे यहाँ रखेंगे अपनी फिंगर, मिडल फिंगर रखेंगे और इसको क्लॉकवाइज, देखिए क्लॉकवाइज then anti clock, हमें 10-10 टाइम करना है प्रेशर देते हुए हल्का सा। और पेशेंट से पूछ लेना है कि रिलैक्स है, कोई अनइजीनेस तो नहीं है, ठीक है, कंफर्टेबल है आप।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जी।
और इस तरीके से फिर हमें मसाज कान के पास से ऐसे लेते हुए प्रेशर, ये हमें मसाज देते हुए बाहर तक आ रही है और यहाँ शोल्डर को ऐसे पुश करते हुए रिलीज कर देना है। और ये इस तरीके से हमें ऐसे करना है। इसके बाद हमें मुट्ठी बनानी है अपनी और धीरे धीरे इस पॉइंट को ऐसे स्टिमुलेट करना है। पेन आ रहा है राधिका? ये देखिए इस जगह ये पूरी नस नाड़ियाँ हमारे स्पाइन से ही जाती हैं।
थोड़ा।
कुछ नहीं करना, ऐसे हाथ लेना है, मुट्ठी बनानी है और इस तरीके से हमें प्रेशर देना है अपने जो हमारे पीछे ये कंधे की हड्डी है, इसके चारों ओर जो पेन आता है उसे रिलीज़ करने के लिए हमें इस तरीके से प्रेशर देना है। इस तरीके से दोनों साइड प्रेशर देते हुए इस तरीके से ये, फिर दोबारा से हमें इसको रिलीज़ कर देना है इस तरीके से अपने हाथों से मसाज देते हुए। हमें ये क्रिया 2 से 3 बार करनी है। दोबारा से ऐसे करेंगे। इनको राइट में ज़्यादा प्रॉब्लम है इसलिए हम राइट वाले कंधे पे ज़्यादा दे रहे हैं। इनको यहाँ इस जगह पेन आ रहा है। राधिका पेन है?
जी।
लेफ्ट साइड थोड़ा कम है।
हाँ, इस साइड नहीं है।
हाँ जी, तो मेन कंसीडर हम वहीं करते हैं पेशेंट को जहाँ ज़्यादा पेन है, हमें वहीं रिलीज़ करना है। और फिर इसको ऐसे हम मलते हुए धीरे से रिलैक्स कर देंगे इस तरीके से। दूसरा, इनके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द आ रही थी, जिसके लिए हम अपने कुछ प्रेशर पॉइंट है, राधिका पैर ऊपर कर लें, इसके लिए हम वही ऑयल ले लेंगे और जो इनके प्रेशर पॉइंट हैं इसके ये उंगलियों के अंदर की साइड आएंगे, ये यहाँ, और उसके बाद ये हमारे जो ऊपर इनके ग्रूव्स हैं, ये इनको बेसिकली पेन एरिया ये है।
मांस फटा हुआ।
हाँ, यहाँ मांस फट गया था जिसकी वजह से इनका पेन जा नहीं रहा है। इसके लिए हमने थोड़ा सा इनको सिकाई करनी है। पहले हमने इन्हें आइस की सिकाई दी है, आजकल हम इनको दे रहे हैं सेंधा नमक डाल के गर्म पानी में सिकाई, और थोड़ा सा उसमें एक हर्ब की पोटली बना के डाल दे रहे हैं, जिससे पहले से इनका थोड़ा रिलीज़ हुआ है। पेशेंट अपने रिव्यूज़ दे रहे हैं, आप ध्यान दीजिएगा। हाँ जी बताइए।
मेरे को पहले बहुत दर्द थी, इवन मैंने अभी आज मेरी सेकंड सिटिंग है, बट मेरे को फ़र्क नज़र आ रहा है अपने पैर का। मेरे को 2.5 महीने हो गए हैं मैं इस पेन से सफ़र कर रही हूँ, बट मेरे को सब फ़र्क पड़ रहा है अब।
हाँ जी, तो इसके लिए हम ऐसे करेंगे, टखने के चारों ओर भी हम क्लॉकवाइज ऐसे हल्के हाथों से मसाज देंगे। हल्के हाथों से इसलिए देना है कि पेन ज़्यादा ना बढ़ जाए इसलिए। और इनर साइड टखने पे भी हम अपने थंब के से ही हल्का हल्का प्रेशर देंगे इधर की साइड। ये प्रेशर देते हुए इस पेन को रिलीज़ करेंगे। और इसके लिए एक चीज़ और, हम अपने घुटने के नीचे आइस की तरह दो यहाँ गड्ढे होते हैं, उसको क्लॉकवाइज then anti clock, हमें 10-10 बार क्लॉकवाइज करना है और 10 बार एंटी क्लॉक करना है। इस तरीके से जो नस नाड़ियाँ हमारे पूरे शरीर में फैलती हैं, पैर के उंगलियों से लेके ऊपर तक जाती हैं, उन्हें हमें पूरा स्टिमुलेट करना है। हमें अच्छे से उनको प्रेशर देते हुए उसको अपना ऐसा कर देना है कि नस नाड़ियों में खून बराबर से बहे और अच्छे से इनको अपने दर्द में लाभ हो। मैं सुनीता शर्मा नेचुरोपैथ, मुझसे मिलने के लिए जुड़े रहिए karnalplus से।